तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग magnetic flux के बारे में बात करेंगे, ठीक है। ये magnetic flux दोस्तों फाइव लेटर से दिखाया जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों ये magnetic flux की डेफिनेशन क्या है। तो डेफिनेशन क्या है देखिए दोस्तों, number of magnetic field lines passing perpendicular through a surface, ठीक है। मतलब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड है और इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एक सरफेस को रखा गया है। तो कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसके अंदर से पास हो रही है, इसको चीरती हुई कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस परपेंडिकुलरली पास हो रही है, उसको दोस्तों magnetic flux बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये जो फील्ड लाइंस हैं, ये फील्ड लाइंस इस सरफेस को ऐसे चीरती हुई जा, जा रही हैं बाहर, तो इनको फ्लक्स बोला जाएगा। ये magnetic flux है, ठीक है। जैसे कि हमें पता है दोस्तों ये magnetic flux जो है फाइव लेटर से दिखाया जाता है। अब देखते हैं ये magnetic flux जो है ये किन चीज़ों के ऊपर डिपेंड रहता है, किन फैक्टर्स पे डिपेंड रहता है। तो सबसे पहला फैक्टर है दोस्तों देखिए ये जो फ्लक्स है वो मैग्नेटिक फील्ड के वैल्यू पे डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कम है, यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी वैल्यू कम है, लाइंस दूर दूर हैं, इसका मतलब क्या है, वीक वीक magnetic field है। और यहाँ पे लाइंस पास पास है, मतलब यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू ज़्यादा है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कम है, ठीक है। अब यही सरफेस दोस्तों हम अगर यहाँ पे रखते हैं, वीक मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखते हैं, तो यहाँ पे देखिए फ्लक्स की वैल्यू क्या होगी, फ्लक्स की वैल्यू कम होगी, ठीक है। और यही सरफेस दोस्तों अगर हम स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो यहाँ पे दोस्तों देखिए magnetic flux की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे magnetic flux की वैल्यू ज़्यादा होगी, ज़्यादा फील्ड लाइंस गुजर रही है इसके अंदर से, यहाँ पे कम फील्ड लाइंस गुजर रही है, ठीक है। तो फ्लक्स जो है वो मैग्नेटिक फील्ड के वैल्यू पे डिपेंड करता है। ये हुआ पहला पॉइंट, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा पॉइंट क्या है, magnetic flux जो है वो और किन चीज़ों के ऊपर या किन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। सेकंड पॉइंट क्या है देखिए दोस्तों, ये जो magnetic flux है ये magnetic flux एरिया पे डिपेंड करता है, ठीक है। अब यही एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे एक छोटा सरफेस है जिसका एरिया छोटा है और यहाँ पे एक बड़ा सरफेस है, ठीक है। तो इसके लिए magnetic flux की वैल्यू क्या होगी, इसके लिए magnetic flux की वैल्यू कम होगी, phi is less for this small area and phi is more, magnetic flux इसके लिए ज़्यादा है, ठीक है, ओके। तो एरिया अगर कम होगा तो magnetic flux कम होगा, एरिया अगर ज़्यादा है तो magnetic flux ज़्यादा होगा, ये दूसरा पॉइंट है, ठीक है। अब देखते हैं तीसरा फैक्टर जिस पे magnetic flux डिपेंड कर रहा है वो क्या है। देखिए तीसरा फैक्टर है दोस्तों ये magnetic flux depends on theta. दोस्तों ये थीटा क्या है, theta is the angle between, it is angle between, angle between magnetic field and area vector. इसका जो एरिया वेक्टर है उन दोनों के बीच का एंगल है ये थीटा। एरिया वेक्टर में पता है क्या होता है दोस्तों, ये जो सरफेस है इस सरफेस का एरिया वेक्टर क्या होता है, इसको परपेंडिकुलर होता है। अब ये जो सरफेस है इसका एरिया वेक्टर क्या होगा, इसका एरिया वेक्टर इसको परपेंडिकुलर होगा, ये एरिया वेक्टर होगा, ठीक है। इसका एरिया वेक्टर क्या होगा, इसका एरिया वेक्टर देखिए इसको परपेंडिकुलर होगा, इस सरफेस को परपेंडिकुलर होगा, ओके। तो ये जो थीटा है ये थीटा मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर इन दोनों के बीच का एंगल है और magnetic flux उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। कैसे, मैं यहाँ पे बताता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जो एक सरफेस है मैं ऐसे रखता हूँ, ये सरफेस मैंने ऐसे रखा हुआ है, तो इस सरफेस का जो एरिया वेक्टर है वो एरिया वेक्टर किस डायरेक्शन में होगा, इस सरफेस को परपेंडिकुलर होगा, मतलब इस डायरेक्शन में होगा, ये होगा एरिया वेक्टर। तो इस केस के लिए दोस्तों एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के बीच का एंगल कितना है, जीरो है। एरिया वेक्टर भी उसी डायरेक्शन में, मैग्नेटिक फील्ड भी उसी डायरेक्शन में, तो यहाँ पे दोस्तों थीटा की वैल्यू क्या है, जीरो है, ओके। अब यहाँ पे एक यही सरफेस मैं ऐसे दिखाता हूँ, ठीक है, ऐसे मैंने इसको हॉरिजॉन्टल किया हुआ है। तो इसका एरिया वेक्टर अब किस डायरेक्शन में दोस्तों, इसका एरिया वेक्टर अब दोस्तों इस डायरेक्शन में, इसको परपेंडिकुलर, ठीक है। अब दोस्तों इस केस के लिए एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल कितना है, यहाँ पे दोस्तों 90 डिग्रीज है, ठीक है। तो दोस्तों किस सरफेस के लिए magnetic flux की वैल्यू ज़्यादा होगी, देखिए इस सरफेस के लिए magnetic flux की वैल्यू ज़्यादा होगी ना, इसके अंदर से बहुत सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस गुजर रही है, तो इसके लिए magnetic flux की वैल्यू क्या है, ज़्यादा है। और यहाँ पे दोस्तों देखिए इस सरफेस के अंदर से एक भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन नहीं गुजर रही है, तो इसके लिए जो magnetic flux है वो वैल्यू जीरो है, ठीक है। मतलब magnetic flux जो है वो थीटा पे डिपेंड करता है, और थीटा पे किस तरीके से डिपेंड कर रहा है, अगर थीटा की वैल्यू जीरो है तो magnetic flux की वैल्यू मैक्सिमम हो रही है, और अगर थीटा की वैल्यू 90 डिग्रीज है तो magnetic flux जो है उसकी वैल्यू जीरो हो रही है। इसका मतलब क्या है कि जो फाई डिपेंड कर रहा है वो फाई कॉस थीटा पे डिपेंड कर रहा है। Phi depends on what, cos theta. कैसे, क्योंकि देखिए यहाँ पे थीटा की वैल्यू जीरो है तो कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, ठीक है। तो कॉस जीरो अगर वन है तो फाई की वैल्यू मैक्सिमम होगी। यहाँ पे थीटा की वैल्यू नाइन्टी डिग्रीज है, कॉस नाइन्टी कितना होता है, जीरो, तो यहाँ इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं गुजर रही है तो फ्लक्स की वैल्यू जीरो है, ठीक है। तो दोस्तों ये तीन पॉइंट्स देखने पर, ये पहला, ये दूसरा और तीसरा पॉइंट देखने पर हमें क्या समझ आता है कि फाई जो है ये बी पे डिपेंड करता है, मैग्नेटिक फील्ड पे डिपेंड करता है। दूसरा पॉइंट देखने पर हमें समझ में आता है कि magnetic flux जो है वो एरिया पे डिपेंड करता है। और तीसरा पॉइंट देखने पर हमें ये समझ में आता है कि जो magnetic flux है वो कॉस थीटा पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो अगर ये तीन फैक्टर्स हम एक साथ लिखें तो फाई का फॉर्मूला हमें मिल सकता है। magnetic flux का जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला क्या है देखिए, B into A into cos theta, ये फॉर्मूला है दोस्तों magnetic flux का, ठीक है। तो ये magnetic flux का ये फॉर्मूला आपको याद करना है, ओके। तो फिर दोस्तों magnetic flux का यूनिट क्या हुआ, मैग्नेटिक फील्ड का यूनिट क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड बी का यूनिट होता, होता है दोस्तों टेस्ला, एरिया का यूनिट होता है मीटर स्क्वायर, और ये कॉस थीटा, इसका कोई यूनिट हम नहीं लिखते, ठीक है। तो जो magnetic flux है दोस्तों, ये magnetic flux का जो यूनिट है वो क्या है, टेस्ला मीटर स्क्वायर। और दोस्तों ये टेस्ला मीटर स्क्वायर को ही एक नाम दिया गया है जिसको कि वेबर बोलते हैं, ठीक है। तो ये magnetic flux का जो यूनिट है वो क्या होगा, वेबर होगा, ओके। तो यहाँ पे दोस्तों आपका magnetic flux का कंसेप्ट खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम फैराडेज के लॉज के बारे में बात करेंगे और हम लेंस लॉ भी देखेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद।